हालो फ्रेंग्स आज मैं आपसे मिले आई हूँ एक केरला की रस्पी लेके यह केरला की ऑथंटिक के रस्पी है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही है तो चले फिर इस रस्पी को जबी से बना लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए एक कप के करीब ब्लैक चनव यानि काला चनव कैशन के लिए रक दिया था और पर मॉनिंग में अजर हूँ प्रेशर कोकर में ढालकर नीं की जाली है ऱहस मैं और प्रेश्य फन्स का dziए वन्स में तो हंड़िया और तीन से चार चंब रच गटकर गीमें चैनलों कि प्रुप यस जिन्जर मिल प्रमीर तक अब एक पैन में मैंने एक हाफ स्पू्न की करीब देला है ऑर धाय चमजु Yes में एने मैं धनिया जाला है। ठीन दालगा। पाउडर मैं Laser करहा ना भी मैंंसरा म्मसारा कर्री और लिव स्पूण करीब करें DR 10 ही चार मिर्च आप इस रेस्पी में कम ज्यादा अपने टेस्ट कर सकते हैं इन सब को हम रोस्ट करेंगे कलर चेंज होने और खुश्बू आने तक कि इसे कांटीनियू चलाते वए हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट करेंगे जब तक हमारा चना बॉयल हो रहे तब तक हम इस मसाले को अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं इससे रोस्ट करने में आपको डेड़ मिनिट का टाइम लगेगा और देखी मसालों से कलर दीरे तरह चेंज होना स्टार्ट हो गया है इसे कंटिनुट चलाते हैं मैंने रोस्ट कर लिए अच्छे से अधिकी कलर भी चेंज होगी है और एक तरफ ठंडा होने के लिए स्पैन को रख दूंगे और तब तक चने को भी थोड़ा हलका सा मैश कर लेती हूं और एक मिक्सी के जार में मैं दो बेटे स्पून की करें चना निकाल लेती हैं उसको ग्राइंड करने के लिए अब यह रोस्ट किया हूँ मसाला जो था अब इसमें आड़ करेंगे अब इन सब चीजों को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे फाइन पेस्ट होने तक अब दूसरे पैन में मैं ले रही हूं एक बड़ा स्पून आप रिफाइन ओल भी यूज कर सकते हैं और गरम होने देंगे और गरम होते इसमें डाल रही हूं एक मेडियम स्पून की करी मस्टर्ट सीड जैसी क्लेटल हो जाएक मस्टर्ट सीड ओल में इसमें मैं डाल दूंगी तरी लीफ आट से दस कड़ी पत्ता ही है सुखी लाल मिर्च दो डाली है मैंने तोड़ के इसमें इन सब को भी ओल में फ्लेवर आने तक हम रोस्ट कर लेंगे अब यह ग्राइंड के हुआ मसाला है वह मैं इसमें आड़ कर रही हूं मसालों को चलाते हुए हमें इसका पानी पूरा अच्छे से सूपने तर इसे भूनना है जब तर मसालों सा ओयल रिलीज ना हो जाए यह देखिए मसालों से धीरे धीरे ओल रिलीज होना स्टार्ट हो गया है इसे कंटिन्यू लो फ्लेम पे आप गूम लेगा इसमें नमक डाल देती हूं फेस एक स्पून की करीब मैंने डाला है काली मिर्च लाल रही है इसमें हाफ स्पून की करीब इसको भी अच्छे से हम चला लेंगे तब कुछ इस मसाले को हमें कंटिन्यू तीन से चार मिर्ट अच्छे से भूनने हैं अब गुनावा मसाला मैं चने वाले पैन में डाल दूंगे बॉयल चने के अंदर मैंने गुनावा मसाला एड़ कर दिया और इसको अच्छे से स्टर करते हुए हम घर मिनित तक चलाते हुए पकाएंगे अब उसी पैन में मैंने डेड़ कप के करीब पानी रग दिया गरम होने के लिए जिस पैन में मैंने मसाला भूना था अब उसको इसमें आट कर रहे हुए अब अलक से गरम करके एड़ कर सकते हैं और फिसको स्टर कर लोंगी में और इसी तरह एक मिनिट में स्टर करते हूं इसको कुख करने के बाद कवर करके कुख होने के लिए रग दूंगी 6 मिनिट के लिए मैं आपको दिखा रहे हूं मसालो और ग्रेवी से कैसे ऑईल पूर अच्छे से रिलीस हो चुका है और हमारी ये केला करी बनके रेडी हो गई है उसे कवर करके मैं रग दूंगी 2 मिनिट के लिए मसाला सेट होने के लिए और फिर इसको मैं सर्फ कर लेती हूं देखिए मैंने सब ने कर Sea और आपको दिखा धिया है है ना यह इजी रिच्पी और फटा फट बनके रेडी हो जाती कि यह ज्यादी है जो भी टाइन है बस बनाईने में इसमें लगता है और यह रिच्पी आल्मोस्ट 15 मिनित में बनने के रेडी हो जाती है तो आपको ये recipe का थोड़ी भी पसंद आती है तो आप इसे बनाईए और enjoy कीजे और मैं आपसे मिलती है अपनी fit next recipe पे तब तक के लिए bye bye जापसे मिलती है, नहीक बटेंगा, टॉड़ी बड़ी पेद सेघाईए की को home थापसे मिलती है जापसे मिलती है जहीक जापसे मिलती है जापसे मिलती है झाल झाल